Hello everyone, welcome back to my channel Satis Artcraft तो आज के इस वीडियो में हम बनाएंगे एक ब्यूटिफुल सी डेकॉरेटिव ट्रे इस वुडन ट्रे का यूज करके आज हम इसे डिफरेंट डिफरेंट आर्ट टेक्निक का यूज करके डेकॉरेट करेंगे तो चलो स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो तो सबसे पहले मैं इस ट्रे को जैसो यह वाइट अक्रिलिक कलर से कवर करूँगी और उसका बेस तियार करूँगी तो मैंने यहाँ पे जैसो लगाने के लिए स्पॉंज का यूज किया है इससे एपलाई करने से कलर एवनली स्प्रेड होता है और ब्रश मार्क्स नहीं आते हैं तो फटा-फट से इस ट्रे को जैसो एपलाई करके हम इसको ड्राइ होने देंगे अच्छे से और उसके बाद ही अगला स्टेप करेंगे तो जब यह ट्रे अच्छे से ड्राइ हो जाए तो अब मैं इसके उपर टेक्चर वर्क स्टार्ट करूँगी ट्रे के सारे चारो तरफ आउटसाइड पे तो मैं यहां इस स्टेंसिल का इस्तमाल करके इसके उपर डिजाइन बनाऊंगी तो मैंने यह जो स्टेंसिल दिया है यह फ्लोरल डिजाइन का स्टेंसिल दिया है और अब चलिए स्टार्ट करते हैं डिजाइन बनाना मैंने तो यह स्टेंसिल लोकल मार्केट से ही परचेस किया था आप चाहें तो इस तरह के stencil काफी website पे online भी मिलते हैं आप वहाँ से भी purchase कर सकते हैं तो texture के texture बनाने के लिए मैंने हापे little birdie का texture paste यूज किया है उसका link मैं आपको description box में दे दूँगी आप वहाँ जाके इसे purchase कर सकते हैं तो जो हम texture paste है अब मैं palette knife की help से धीरे धीरे इसके उपर spread करेंगे और अच्छे से सारे pattern को fill करेंगे अब stencil को धीरे से remove करेंगे देखो कितना सुंदर design बन गया है और जब stencil remove करने के बाद हम अच्छे से edges clean करेंगे और अच्छे से इसको dry होने देंगे तो देखे dry होने के बाद ये कितना सुंदर दिख रहा है चारो तरफ इसके उपर design बन गया है अब tray के चारो तरफ का stencil वा complete हो गया है अब मैं tray के अंदर design बनाऊंगी and I am going to use this beautiful deco brush paper this is from CBTC और मैं इसमें से एक ही portion यूज़ करूंगी और इसकी दोनों layer को इस paper से अलग कर लूँगी और सारी side से अच्छे से tier कर लेंगे और जो भी design मुझे इसके अंदर paste करना है वो मैंने tier कर लिया है tier का reason मैंने आपको बताया है ताकि paper के edges दिखे ना paste करने के बाद तो मैंने इस तरह से जो भी design मुझे चाहिए था उन सब को निकाल के tier कर लिया है और अब हम इसको इस tray पर paste करेंगे जहां जहां भी हमें paste करना है तो जैसा कि आप screen पे देख सकते हैं tier करने के लिए हम लोग सबसे पहले इस पे sides पे water लगाते हैं और फिर उसके बाद ही इसको ये easily से easily tier हो जाता है मैंने यहां पे दो अलग अलग design के deco pouch paper का use किया है center के लिए मैंने ये बड़ा सा design लिया है flower का और sides पे मैंने ये छोटे-छोटे से motifs लिया है tray के चारतरफ लगाने के लिए तो मैंने अब इन सब को tier कर लिया है तो अब हम इसको paste करेंगे तो अब मैं paste करने के लिए यहां पे mod pouch glue का use करूँगी और paper को अच्छे से stick कर लूँगी जहां जहां पे मुझे paper stick करना है वैसे तो हम stick करने के लिए कोई भी glue का use कर सकते है पर हमेशा हमें upper layer पे mod pouch glue ही apply करना चाहिए उससे काफी अच्छा sheen आता है और mod pouch glue में apply करने के बाद काफी अच्छी सी covering हो जाती है और shine आती है मैं कोशिश करूँगी कि जो भी मैं products यहां पे use कर रही हूँ मैं उन सब का link आपको description box में दे दूँगी अगर आपको इसी तरह के same products use करने है तो तो इसी तरह से बातों ही बातों में हमारा decoupage work complete हो गया है इसको थोड़ी देर के लिए हम dry होने देंगे इसके बाद ही हम अपना next step start करेंगे तो जैसा कि मैंने आपको शुरू में ही बताया था कि आज हम इस tree को different art technique से decorate करेंगे तो चलिए start करते हैं तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे air dry clay ले लिया है और different different design के silicon molds ले लिया है तो मैं इन दोनों चीज़ों के use करके अलग-लग design के clay embellishments तयार कर लूँगी और फिर हम उसको paste करेंगे तो जैसा कि आप screen पे देख रहे हैं हम air dry clay को silicon mold में अच्छे से fill करके design तयार करेंगे और इस तरह से मैंने काफी सारे designs तयार करके रख लिया है अब मैं favicol का इस्तमाल करके जो भी मैंने silicon mold और air dry clay की help से design तयार करेंगे उन सबको हम इसके उपर एक एक करके paste करेंगे वैसे तो air dry clay जब dry नहीं होती है तो वो अच्छे से अपने आप ही paste हो जाती है उसमें किसी adhesive की ज़रूरत नहीं पड़ती इस बेटर कि हम हमेशा जब भी air dry clay के embellishment शिपकाते हैं तो हम कोई अच्छा सा adhesive ही use करें ताकि वो long lasting हो जाए तो अब हम इन सबको complete कर लेते हैं और अच्छे से सारे embellishment इस tray पर जहां जहां भी मुझे place करने हैं उन सबको paste कर देते हैं clay work complete होने के बाद जब यह अच्छे से dry हो गया था तो मैंने इसके उपर white acrylic color apply कर लिया था तो वैसे तो यह tray अभी भी बहुत अच्छी लग रही है काफी सुन्दर लग रही है पर मुझे chain का आने वाला है मैं थोड़ा सा इसके उपर coloring भी करूंगी आप लोग मुझे comment करके ज़रूर बताएगा कि आपको यह tray अभी अच्छी लग रही थी as it is यह coloring करने के बाद color करने के लिए मैंने यहाँ पर acrylic color का use किया है आप चाहें तो chalk paint का भी use कर सकते हैं तो इस तरह से मैंने 2-3 color को mix and match करके यहाँ पर इसकी base को color कर लोगी तो वैसे तो डेको पॉज की जो पेपर होता है उसकी base से हम color match करते हैं पर यहाँ पर मेरा जो डेको पॉज पेपर का base से वह white है तो मैंने यहाँ पर design से मिलते जुलते हुए color लिये हैं और उनसे ही मैं shading दे रही हूँ इसी तरह से shading देते वे मैं इसकी coloring complete करूँगी और base color हो जाने के बाद मैं थोड़ा सा design जो है उसे highlight करूँगी और leaves और flower को design देकर उसको complete look दूँगी it's completely up to you अगर आप इस part को skip करना चाहते हैं तो आप skip कर सकते हैं बट थोड़ी थोड़ी सी same color से shading देके इसको complete look दे सकते हैं तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे इसको complete look देने के लिए same almost same color का ही इस्तमाल किया है और उनहीं से मैं यहाँ पे leaves और बागी की detailing दे रही हूँ तो इसी तरह से हमारा color complete हो गया है अंदर की side अब मैं इस tray को बाहर से भी color कर लूँगी तो उसके लिए मैंने कुछ brown के shades और white को mix करके एक अच्छा सा color त्यार कर लिया है अब मैं इस color से इसके outer layer को भी color कर दूँगी और इसको complete करेंगे वैसे तो हम इसको किसी भी अपने मन चाहे color से paint करके brighter color से paint करके complete कर सकते हैं बट मुझे यहाँ इस tray को थोड़ा सा vintage look देना था इसलिए मैंने यह प्यारा सा color use किया है color करने के बाद हम उसको dry होने देंगे तब तक हम अपनी embellishments को भी color कर लेंगे उसके लिए मैंने यहाँ पर dark brown color लिया है और उसमें थोड़ा सा water mix कर लिया है और water mix करने के बाद मैं embellishments के उपर यह color apply करूँगी और उसको wet tissue से पहुँच दूँगी ऐसा मैंने इसको shading देने के लिए क्या है क्योंकि इसको मुझे पूरा cover नहीं करना है और बहुत specific भी नहीं होना है because हम इसको ऐसे ही shading देंगे vintage look देने के लिए तो यह बहुत ही अच्छा और beautiful दिखेगा और जो भी हमने clay से design बनाया है वो काफी अच्छे से highlight हो जाएगा तो इस तरह से हम इसको shading देंगे और complete कर लेंगे तो इसी तरह से tray के बाहर भी जहां भी हमने clay work करा है उसको भी highlight कर लेंगे और same procedure से उसको भी paint कर लेंगे तो clay पर जो हमने shading दिया है उसको shading देने के बाद यह है बहुत ही अच्छा लग रहा है और बहुत ही अच्छे से जो है design उबर के आया है तो अब जो हमने stencil work किया था अब उसके उपर भी हम थोड़ी थोड़ी सी shading देंगे उसके लिए मैंने यहाँ पर white color लिया है और dry brush की help से मैं इसके उपर थोड़ी थोड़ी सी shading दूँगी और इसके बाद मैंने थोड़ा से dark brown color लेके उससे भी इसके उपर थोड़ी थोड़ी सी shading दे दी है इसको highlight करने के लिए और इस तरह से चारो तरफ इस brown color apply करके design को highlight कर लेंगे इसी तरह से top color part को भी इसी color से highlight कर लूँगी और इसको complete करूँगी color complete होने के बाद आप हम इस beautiful सी tray को seal कर लेंगे resin से resin में ले रही हूँ again itsy bitsy का this is really really good इसकी clarity काफी अच्छी आती है and इसका जो ratio है वो 2 is to 1 है तो अब इसको हम अच्छे से mix कर लेंगे और mix होने के बाद मैंने यहां काफी thin layer apply की है और apply करने के बाद इसे हम एक दो दिन के लिए dry होने के लिए छोड़ देंगे तो dry होने के बाद you can see how beautiful this tray is looking यह completely waterproof है हम इसे किसी भी तरीके से decorate कर सकते हैं और use कर सकते हैं और किसी occasion पे किसी को gift भी कर सकते हैं और इसी technique का use करके आप coasters भी बना सकते हैं तो आज के लिए इतना ही if you like the video please like share and subscribe मैं चैनल और comment करके जरूर बताइएगा कि आपको आज का ये video कैसा लगा thanks for watching bye